Friend, welcome to another video. तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे max healthcare institute के शेयर के बारे में। सबसे पहले अगर हम देखें तो कंपनी एक multibeger बनती जा रही है। लगभग इसने पाँच सालों में 400 परसेंट का रिटर्न अपने इन्वेस्टर को दिया है। सबसे पहले अगर हम इसके फंडामेंटल देखें कंपनी के, तो मार्केट कैप की बात करें तो मार्केट कैप कंपनी का निकल के आ रहा है 53,900 के आसपास। अगर हम इसके पीई रेशियो की बात करें तो पीई रेशियो हमारा निकल के आ रहा है 48.92। पीबी रेशियो देखें तो 7.28 निकल के आ रहा है। इंडस्ट्री पी की बात करें तो 48.42 के आसपास निकल के आ रहा है। मीन्स कंपनी अभी हमारे इंडस्ट्री पी पे ट्रेड कर रही है। और डेप्ट टू इक्विटी की बात करें तो कंपनी पे जो कर्ज है बिल्कुल डेट फ्री कंपनी आप इसे बोल सकते हो, क्योंकि इसका जो डेप्ट टू इक्विटी है वो निकल के आ रहा है 0.09 के आसपास। अगर हम इसके रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो वो निकल के आ रहा है 16.12। अर्निंग पर शेयर की बात करें ईपीएस तो वो निकल के आ रहा है 11.36। और डिविडेंड यील्ड कुछ नहीं है कंपनी की अभी। और बुक वैल्यू है इसकी 76.32 और फेस वैल्यू है कंपनी की 10। अब हम इसके फाइनेंशियल की बात करते हैं तो सबसे पहले हम इसके रिवेन्यू को देखते हैं। तो अगर हम कंपनी का रिवेन्यू देखें, ईयरली तौर पर तो कंपनी को लगातार प्रॉफिट हो रहा है। अगर हम रिवेन्यू को क्वार्टरली देखें तो क्वार्टरली में भी रिवेन्यू बिल्कुल बढ़ता जा रहा है कंपनी का। कंपनी के रिवेन्यू में कोई भी गिरावट नहीं है। अगर हम इसके अब प्रॉफिट को चेक करें तो प्रॉफिट में देखिए क्वार्टरली पे पहली बार कंपनी को काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट हो गया था सितंबर के क्वार्टर में, लेकिन वहाँ से कंपनी को प्रॉफिट उतना नहीं हो पा रहा है, जिस वजह से शेयर के प्राइस में अभी करेक्शन हो रहा है। तो फ्रेंड, अगर हम इसके ईयरली प्रॉफिट की ग्रोथ को देखें तो ईयरली प्रॉफिट भी शानदार हो रहा है। तो फ्रेंड, अब हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम शेयर होल्डिंग पैटर्न जून 22 में देखेंगे क्या इस सिचुएशन थी कंपनी के प्रमोटर और एफआई और म्यूचुअल फंड की। तो सबसे पहले अगर हम प्रमोटर की बात करें तो प्रमोटर पिछली बार थे 50% के स्टे लेके बैठे थे कंपनी में, F I twenty three, mutual fund nineteen point two one और रिटेल 6.77 का स्टे लेके बैठा था। अगर हम इस समय के जून के क्वार्टर की बात करें तो प्रमोटर के पास अभी शेयर बिल्कुल आधे से भी कम हो चुके हैं, क्योंकि इनके पास पिछली बार 50% की हिस्सेदारी थी, लेकिन इस बार 23 रह गई है। लगभग 50% की हिस्सेदारी इन्होंने अपनी एफआई को सेल कर दी है, क्योंकि आपने देखा होगा एफआई पिछली बार 23 पे थे, लेकिन इस बार एफआई का डाटा बढ़ गया है। अब हम म्यूचुअल फंड की बात करें तो म्यूचुअल फंड की हिस्सेदारी भी कम हो गई है, साथ ही रिटेल वालों की हिस्सेदारी भी कम हो गई है। तो फ्रेंड, हमने यहाँ पे कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस चेक किया। अब हम करेंगे कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड, मैंने आपके सामने max healthcare का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। अगर हम शेयर की प्राइस की बात करें तो करंट प्राइस अभी चल रही है 538। अगर मैं इसके टॉप की बात करूं तो इसका जो टॉप बना था वो बना था 630 के आसपास। अगर मैं करंट लेवल की बात करूं तो शेयर अपने टॉप के लेवल से लगभग 17% नीचे गिर चुका है।
तो फ्रेंड अगर आप इस शेयर में अभी बाई की पोजीशन बनाना चाहते हैं तो लगभग मुझे लगता है कि ये सपोर्ट का पॉइंट है, क्योंकि इस पॉइंट पे यहाँ पे हंड्रेड डेज़ का मूविंग एवरेज का सपोर्ट भी मिल रहा है और यहाँ पे शेयर ने पहले भी सपोर्ट लेके ऊपर की ओर गया, तो यहाँ से शेयर को सपोर्ट मिल सकता है। अगर ये सपोर्ट का यहाँ पे ब्रेकडाउन होता है तो इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है 480 के आसपास। तो यहाँ पे शेयर को 200 मूविंग एवरेज का भी सपोर्ट भी मिलेगा और यहाँ पे मल्टीपल टाइम शेयर ने रेजिस्टेंट की तरह काम कर रखा है पहले, अब यही पॉइंट इस शेयर के लिए सपोर्ट का काम भी करेगा। तो फ्रेंड यहाँ पे अच्छी खासी क्वांटिटी में आप इसको बाय कर सकते हो 480 के आसपास। अगर आपको शेयर नीचे मिल जाता है तो हमारे अकॉर्डिंग शेयर में 480 के प्राइस से तेज़ी आ सकती है। अगर मैं आरएसआई इंडिकेटर को देखूं तो आरएसआई अभी बहुत नीचे आ चुकी है 27 के आसपास। फ्रेंड अगर मैं करंट प्राइस की बात करूं तो यहाँ पर शेयर कुछ टाइम रुक के फिर से नीचे गिर सकता है। अगर आपको शेयर का प्राइस 480 के आसपास मिल जाता है तो ये काफ़ी अच्छा जोन होगा, यहाँ से अच्छा खासा रनअप आपको देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि इससे पहले इसने लगभग फाइव ईयर में लगभग 400% का रिटर्न दे रखा है। तो हमारे अकॉर्डिंग यहाँ पे शेयर को एकुमुलेट करके, तो हमारे अकॉर्डिंग लगभग 480 की प्राइस पे शेयर को एकुमुलेट करके आगे का टारगेट लिया जा सकता है। अगर शेयर आपको 480 यानी 500 के आसपास मिल जाता है तो उसके बाद अगर आप शेयर में बैठते हो तो आपका जो फर्स्ट टारगेट निकल के आएगा 550 के आसपास, तो मीन्स यहाँ से आपको 13% का प्रॉफिट हो सकता है। अगर मैं इसके सेकेंड टारगेट की बात करूँ तो सेकेंड टारगेट निकल के आएगा शेयर का ऑल टाइम हाई लगभग 630 के आसपास, तो यहाँ पे आपको 25% का प्रॉफिट हो सकता है। जब भी आरएसआई नीचे आती है तो शेयर के प्राइस में फिर से वृद्धि आ जाती है। देखिए फ्रेंड अभी भी आरएसआई नीचे है तो मीन्स यहाँ से शेयर का प्राइस थोड़ा ऊपर जा सकता है हमारे अकॉर्डिंग। जब भी आरएसआई नीचे आई तो शेयर का प्राइस ऊपर गया, तो यहाँ पे देखिए 200 मूविंग एवरेज का सपोर्ट भी मिल रहा है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि 480 एक क्या है, बिल्कुल बाइंग जोन है यहाँ पे आपके लिए, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी काम करेगा, 200 मूविंग एवरेज भी काम करेगा और नीचे आरएसआई इंडिकेटर भी यहाँ पे काम करेगा। तो ट्रिपल कंफर्मेशन के साथ हमको यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिल जाएंगी। जब भी ये शेयर 200 मूविंग एवरेज के आसपास आया है तो वहाँ से इसमें फिर से बाइंग स्टार्ट हो गई है, आपको पीछे भी दिख रहा है और इस टाइम पे आरएसआई भी नीचे आ चुकी थी।
तो फ्रेंड अगर आप इस शेयर में बाइंग की पोजीशन बनाना चाहते हैं तो एक बार खुद की रिसर्च कीजिए, चाहे तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी सलाह ले सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं एक बार नेक्स्ट वीडियो।